मैं Narendra Sharma mass quality solution में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं इंटरव्यू की एक नई सीरीज़ लेके आया हूं। इसमें मैं इसका फोर्थ पार्ट लेके आया हूं, जिसमें मैं बताने वाला हूं कि जब इंटरव्यू लेने वाला कहता है कि हम आपको नौकरी पे क्यों रखें, तो उसको क्या जवाब आपको देना है। इसके तीन पार्ट मैं पहले डाल चुका हूँ, जैसे कि tell me about yourself, what are your strengths, what are your weaknesses, और इन तीनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाला है, तो आप वहाँ पे जाके इसको वॉच आउट कर सकते हैं। और न्यू कमर्स या रेगुलर से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि मैंने इसमें इंपॉर्टेंट टिप्स डाले हैं। और आशा करता हूँ कि इस लिंक को आप मैक्सिमम लोगों तक पहुँचाएँ ताकि इसकी जानकारी उनको भी मिल सके। और भविष्य में बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूँ और आपके लाइक कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है, तो जो भी आपकी क्वेरी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में जाके पुट ऑन कर सकते हैं ताकि इसका आंसर मैं दे सकूँ। और भविष्य में बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूँ, मेरे चैनल के साथ बने रहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आइए फ्रेंड्स, पहले जान लेते हैं जब इंटरव्यूअर जो होता है वो इस क्वेश्चन को पूछता क्यों है। तो सबसे पहली बात क्या है, वो ये जानना चाहता है कि जो कैंडिडेट को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ इस कंपनी में कितने लंबे समय तक वो काम करेगा। सेकंड थिंग क्या है, वो ये जानना चाहता है कि जिस जॉब के लिए मैं इस कैंडिडेट को सेलेक्ट कर रहा हूँ ये उपयुक्त है या नहीं है। आइए फ्रेंड्स, जब इंटरव्यू लेने वाला हमसे पूछता है कि Why should we hire you, तो हमें क्या नहीं बोलना है इसको जान लेते हैं। सबसे पहली बात, आपको ये नहीं बताना है कि मेरा दोस्त यहाँ पे काम करता है और हम साथ जा सकते हैं। सेकंड थिंग क्या है आपको कि मेरी गर्लफ्रेंड या मेरा वाइफ यहाँ पे काम करती है और ये एक बहुत अच्छी कंपनी है, इसलिए मैं इस कंपनी में नौकरी करना चाहता हूँ, ये भी आपको नहीं बोलना है। और जो लास्ट का इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है आपको कि यहाँ पे कैब फैसिलिटीज़ हैं, कैंटीन फैसिलिटीज़ हैं, तो ये सुविधाएँ आपको ये भी नहीं बताना है। अब क्यों नहीं बताना उसका लॉजिक जान लेते हैं कि जो इंटरव्यू लेने वाला है वो ये जानेगा कि जो ये कैंडिडेट है इसका कोई भी क्या है अचीवमेंट्स नहीं है, ना इसका कोई कैरियर गोल्स हैं, तो उस बंदे को सेलेक्ट करने का कोई भी बेनिफिट नहीं है। तो वहीं पे आपको क्या करेगा वो आपको रिजेक्ट कर देगा आपको। तो आपको ये सब चीज़ें नहीं बोलनी है। अब क्या चीज़ें बोलनी है वो मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताने वाला हूँ, तो आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
आइए फ्रेंड्स, जो ये स्लाइड है ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो जब इंटरव्यू लेने वाला आपसे पूछता है Why should we hire you, तो आपको क्या बोलना है, आइए जान लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या बताना है कि जिस जॉब प्रोफाइल के लिए आप कैंडिडेट को ढूंढ रहे हैं उसके लिए जो मेरी स्किल्स है वो परफेक्ट मैच करती है। तो आप सामने वाले को क्या बता रहे हैं कि मैं इस जॉब के लिए एक परफेक्ट सिलेक्शन हूँ। सेकंड थिंग आपको क्या बताना है, अपनी जॉब के अचीवमेंट्स को बताना है और अपने कैरियर को गोल को बताना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप लास्ट कंपनी में क्वालिटी में काम कर रहे थे, तो आपको बताना है कि जब मैंने लास्ट कंपनी ज्वाइन की थी और अब तक वहाँ का जो पीपीएम है वो क्या है, जीरो है। और सर मेरा ये उद्देश्य है कि इस कंपनी को ज्वाइन करने के बाद मैं पाँच साल में इस कंपनी में सीनियर पोस्ट पे पहुँच जाऊँगा या पहुँचना मेरा उद्देश्य है। तो जब ऐसा बताएंगे आप तो सामने वाला सोचेगा यार इस बंदे में दम है, तो आपका जो इम्प्रेशन है एकदम परफेक्ट जाएगा, वो आपको हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट करेगा। और आइए नेक्स्ट पॉइंट को जानते हैं। आपको क्या बताना है, आपको बताना है कि सर जिस प्रोजेक्ट पे मैं काम करता हूँ या करती हूँ तो मैं टाइम नहीं देखता हूँ या देखती हूँ जब तक प्रोजेक्ट पूरा नहीं होता है। तो सामने वाले को क्या लगेगा कि ये जो बंदा है ये कंपनी को मैक्सिमम टाइम देने वाला बंदा है, तो वो आपको हंड्रेड परसेंट क्या करेगा, वो सेलेक्ट ज़रूर करेगा आपको। आइए फ्रेंड्स कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को जान लेते हैं। जैसे कि आपको क्या बोलना है, आप ये भी बोल सकते हैं कि सर मेरे से कम सैलरी में और ज़्यादा एक्सपीरियंस वाला कैंडिडेट आपको मिल जाएगा, पर जितनी लगन से मैं काम करूँगा ना या काम करूँगी वो नहीं करेगा या करेगी, ये मैं आपको वायदा करता हूँ। तो सामने वाला क्या सोचेगा कि यार अगर इस कैंडिडेट को मैं सेलेक्ट नहीं करता हूँ तो शायद मेरा लॉस हो सकता है, तो उसके माइंड में ज़रूर जाएगा। तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। आइए इसका लास्ट का पॉइंट जान लेते हैं। सर मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ या दिलाती हूँ कि मैं आपकी कंपनी का एक की मेंबर बनूंगा या की मेंबर बनूंगी, और आपको अपने डिसीजन पे कि आपने मुझे हायर किया कभी भी पछताने का मौका नहीं मिलेगा। ये मैं आपसे चैलेंज करता हूँ या चैलेंज करती हूँ। तो ये जो पॉइंट्स हैं आपके लिए बहुत ही आपका पॉजिटिव इंप्रेशन देगी और क्या जो इंटरव्यू लेने वाला है वो आपको ज़रूर सेलेक्ट करेगा। और फ्रेंड्स मैंने इस वीडियो को बहुत ही अच्छा बनाया है और आशा करता हूँ आप इसको ज़रूर लाइक करेंगे। और इसमें मैंने जो उद्देश्य रखा है, जो मैंने टारगेट रखा है, दस हज़ार लाइक, दस हज़ार सब्सक्राइबर और दस हज़ार शेयर का टारगेट रखा है, इसमें आप मेरी हेल्प कराइए। और भविष्य में और भी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूँ। मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Thanks.
Thanks for everyone watching this video. और मेरे सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए, कोई भी क्वेरी क्वेश्चन हो उसको पुट कीजिए ताकि मैं उसका आंसर दे सकूं। और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी नई वीडियो के मैंने लिंक शेयर किए हैं तो कृपया उनको भी वॉच कीजिए और अपने फ्रेंड सर्किल को उसको शेयर कीजिए ताकि उनको भी उनकी जानकारी मिल सके, उनकी नॉलेज बढ़ सके। और आपके लाइक और कमेंट से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। और मेरे चैनल में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए क्योंकि फ्यूचर में बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूं मैं। और thanks once again.